Hello everyone, welcome back to my channel Sanvi lifestyle में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये देखने में सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है और जितनी अच्छी ये देखने में लग रही है उतनी ही अच्छी ये खाने में भी है। इस सब्ज़ी के आगे अगर आप ये सब्ज़ी एक बार बनाएंगे तो इस सब्ज़ी के आगे मटन भी फेल है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं kathal ki sabbji कितने अच्छे तरीके से गल चुकी है और ये बिना पानी के बनाया है। और चलिए देखते हैं इस सब्ज़ी की रेसिपी। तो देख सकते हैं आप इसे एक बार अच्छी तरीके से देख लीजिए कि देखने में कितनी खूबसूरत लग रही है। और मैं इसे आपको एक बार हाथ से तोड़ के भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए कि ये कितने आसानी से टूट जा रही है और ये कितने अच्छी तरीके से अंदर तक गल चुकी है। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, सबसे पहले हमने गैस पे कढ़ाई को चढ़ा दिया था और उसमें तेल रख लिया है और अब हम उसमें अपने kathal को डाल लेंगे। तो kathal हमारा हमने उसको धो कर धो लिया था क्योंकि ये kathal market से कटे हुए आए हुए थे तो उसे हमें काटने की ज़रूरत नहीं थी और हमने उसे बस अच्छे से धो लिया और धो के हमने कढ़ाई में तेल डाला। तेल जब गर्म हो गया तो उसमें हमने kathal को डाल दिया और उसे उसे हम अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। तो हम kathal को देखिए चला के अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये हल्का गोल्डन जब तक ये हल्का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। देखिए, हमने इसे फ्राई कर लिया है और हमने इसे तब तक फ्राई किया है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो हमने देखिए इसे थाली में निकाल लिया है अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से फ्राई हो चुका है। और ये kathal ये क्या होता है, फिफ्टी परसेंट तो ये फ्राई होने में ही पक जाते हैं। तो देखिए, अब हमने kathal को निकाल लिया था। अब हम उसी गैस पे एक kukar को रख लेंगे, प्रेशर kukar को। और हम इसे, इस सब्ज़ी को हम प्रेशर kukar में बनाएंगे। तो हमने गैस पे प्रेशर kukar को चढ़ा लिया है और हमने उसमें ऑयल डाल दिया है और ऑयल को हम अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे तेज़ पत्ता। और देखिए हमारा ऑयल गर्म हो रहा है और जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो धीरे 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 हमारा ऑयल गर्म हो रहा है। देखिए हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे तेज़ पत्ता और तेज़ पत्ता को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि ये थोड़ा सा अपना आ, अपना सारा फ्लेवर तेल में ना छोड़ दे। तो तेज़ पत्ता को हमें पकाते रहना है जब तक कि वो थोड़ा सा ब्राउन ना हो जाए। और जैसे ही तेज़ पत्ता हमारा ब्राउन हो जाएगा तो हम उसमें अपने सारे खड़े मसाले मसाले डाल देंगे। तो देखिए हमने अपने खड़े मसालों में ले लिया है दालचीनी के टुकड़े, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, चार से छः काली मिर्च और चार से छः लौंग, थोड़ा सा एक चम्मच जीरा, कुटा हुआ अदरक और लहसुन। लहसुन को हमने छील के और उसे हमने कूट कर लिया है।
तो क्या होता है ना कि लहसुन को जब हम कूट कर लेते हैं ना तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छी तरीके से इस सब्ज़ी में आता है। आप पीस के भी ले सकते हैं, कूट के भी ले सकते हैं और आप खड़ा भी लहसुन भी डाल सकते हैं, लेकिन आ, कूटे हुए लहसुन में ना ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है, तो इसलिए मैंने इसे कूट के लिया है, क्योंकि हम खड़े मसालों में बना रहे हैं, हम इसमें पिसा हुआ मसाला नहीं डाल रहे हैं। तो देखिए अब हमारा जो तेज़ पत्ता है वो हो चुका है, वो अपना स्मेल जो है वो पूरा फ्लेवर जो है वो अपना ऑयल में छोड़ चुका है। तो अब हम इसमें सारे अपने खड़े मसाले ऐड कर देंगे। तो अब बस अब हम अपने सारे खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो अब आप ये देख सकते हैं कि हमने इसमें अपने सारे खड़े मसाले डाल दिए हैं और हमें इन्हें ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है। हमें इन्हें बस हल्का सा गोल्डन ब्राउन, हल्का सा गोल्डन ब्राउन भी नहीं, बस हल्का सा फ्राई करना है। और ये देखिए हमारे ये फ्राई हो चुके हैं। बस अब हम इनमें अपने कटे हुए सारे प्याज ऐड कर देंगे। प्याज, लहसुन, अदरक सारी चीज़ें हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए हमारे लहसुन और सारे खड़े मसाले और अदरक जो है वो पक चुके हैं। हमने इसे अच्छी तरीके से चला लिया है और बस इन्हें लगभग एक मिनट इन्हें भूनेंगे और एक मिनट भूनने के बाद देखिए ये तैयार है। अब इसमें हमने जितने भी प्याज, हमने छः से सात प्याज को बारीक बारीक काट लिया है। अब हम ये सारे प्याज अपने अपने कुकर में डाल देंगे और इसे हम सारे प्याज कुकर में डालने के बाद प्याज को भी हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। इसे भी हम बस दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। और देखिए अब हमने कुकर में सारे प्याज को डाल दिया है और प्याज को डाल के अच्छी तरीके से उसे चला लेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने इसे चला लिया है और ये देखिए मैंने इसे लगभग एक से दो मिनट इन्हें पका लिया है। और एक से दो मिनट पकाने के बाद आप देख सकते हैं मेरे प्याज वैसे के वैसे ही हैं, बिल्कुल भी गले नहीं हैं, ब्राउन नहीं हुए हैं। तो हमें इसी स्टेज तक पकाना है। और अब हम इनमें अपने सारे सूखे मसाले सूखे मसाले में बस मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा चिकन मसाला इसे ऐड कर देंगे। तो बस अब हम अपने कुकर में इसे भी ऐड कर देंगे और इसे डालने के बाद फिर से हमें इसे अच्छी तरीके से चलाना और बहुत हल्का सा पानी यूज़ करेंगे ताकि मसाले बस मिक्स हो जाएं और बस हमें इसमें ज़्यादा पानी यूज नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पहले ऐसे ही चला लिया है, उसके बाद हमने इसमें एकदम ज़रा सा पानी ऐड किया है और बस ज़रा सा पानी ऐड करने के बाद हमने इसे अच्छी तरीके से चला लेना है। ये देख सकते हैं आप कि बहुत हल्का सा पानी हमने यूज़ किया है, आपको कहीं भी पानी नज़र नहीं आएगा।
तो बस ये अब हो चुका है। अब इसमें हम अपनी सब्ज़ी को डालेंगे और अब हमारे जितने भुने हुए kathal थे, हमने सारे kathal को इसमें ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद अब ये देखिए kukar में ऐड हो गया है, इसमें हमें पानी नहीं डालना है। मैं फिर से आपको बोल रही हूँ कि ये बिना पानी के है। हाँ, लेकिन एक चीज़ है, अगर आप इसमें प्याज कम डालते हैं तो आपको इसमें पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन अगर आप प्याज अच्छा खासा प्याज डाल रहे हैं, छः से सात प्याज डाल रहे हैं, तो आपको इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस अब हमारा प्याज पड़ चुका है और अब हम बस kukar को बंद कर देंगे और बंद करके मीडियम आंच पे इसे तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। तो तीन से चार सीटी आने तक हम इसे मीडियम आंच पे पकाएंगे। ध्यान रहे आंच को एकदम फ्लेम को मीडियम रखना है, ज़्यादा बढ़ाना।
तो अभी देख सकते हैं हमने इसमें मसाले ऐड कर दिए हैं और अब हम इसे चला लेंगे
और मसाले को मिक्स करने के लिए बहुत थोड़ा सा पानी यूज़ करेंगे। उसके बाद हम इसमें अपने kathal को डाल देंगे और kathal डालने के बाद हम इसे kukar बंद करके सीटी लगा लेंगे। सीटी लगाने के लिए हमें kukar बंद कर देंगे और हम इसे दो से तीन सीटी लगाएंगे धीमी आंच पे। बहुत धीमी नहीं रखनी है, बहुत फास्ट नहीं रखना है, क्या नाम है, आवाज़ को जो है एकदम मीडियम रखना है और मीडियम आवाज़ पे हम इसे दो से तीन सीटी आने तक बस पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, कमेंट करिए। Thank you, thank you for watching. Thank.